फ्रेंड्स आप देख रहे हैं भव्या हेल्थ केर तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडिय सबसे पहले हलो एब्रीवन वेल्कम टू भव्या हेल्थ केर और मैं हूँ आपकी दोस्त भव्या तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सेहत के लिए फायदे मंद है लीची जैसा दिखने वाला ये फल तो चलिए जान लेते हैं इसके कुछ फायदे फल तो सबी सेहत के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं लेकिन क्या आपने राम बुतान फल के बारे में सुना है कमी लोग इस फल के बारे में जानते हैं लीची जैसा दिखने वाला ये फल भले ही आम बजार में कम देखने को मिले लेकिन सोपा मारकेट्स और ओनलाइन प्राप्त कर सकते हैं इस फल की भारी परत पर बाल जैसे रैशे निकले होते हैं इसमें भरपूर मात्रा में विचामिन सी प्रोटीन पाया जाता है साथी 100 ग्राम राम बुतान फल में सिर्फ 84 कैलोरी पाई जाती है तो चलिए जानते हैं अब इसके और क्या-क्या फायदे होते हैं डाबिटीज में ये फायदेमंद होता है इस फल के साथ इसका छिलका भी काफी गुड़कारी है इसके छिलके में एंटी डाबिटेक गुड़ पाय जाते हैं जो डाबिटीज की बिमारी में फायदेमंद साबित होते हैं रिदे रोग में फायदेमंद राम बुता क्यारुन्री हार डिजीज के खत्रे को कम करता है हाई ब्लड प्रेशर और कॉलिस्ट्रॉल हिर्दे को नुक्सान पहुचा सकते हैं ये खास फल हाई ब्लड प्रेशर को कम करने के साथ साथ कॉलिस्ट्रॉल के स्तर को भी कम कर सकता है हड्डियों को मस्बूत बनाता है रामब रामबुटान में विटामिन C मौचूथ होता है। इसके सेवन से लंबे समय तक हड्या मस्बूत रहती है। रामबुटान फल आपकी सकिन के लिए भी काफी फायदे मंध है। रामबुटान फल का बीज सकिन को हेल्दी बनाने का काम करता है। इसके बीजों से बने पीस्ट को चहरे पर लगाने से स्किन के दाग धब्बे दूर होने के साथ स्किन में निखार भी आता है। ये फल स्किन को हाइडरेट करने का काम भी करता है। रोजाना चहरे पर इसके बीच का पेस्ट लगाने से स्किन, कोमल और मुलायम होती है। इसमें मौजूद मैगनीज वे विटामिन सी कॉलिजन का उत्पादन को बढ़ावा देते हैं और एंटी ओक्सिडन्ट के रूप में काम करते हैं जो फ्री रेडिकल्स को दूर करते हैं। ये सब आपकी त्वचा को लंबे समय तक स्वस्थ और जवान बनाए रखते हैं। डाइजेशन को भैतर करता है। रामभुतान फल में मजूद फाइबर डाइजेशन में सुधार करता है। जिससे कब्स की समस्या दूर हो जाती है। इसमें मजूद एंटी बैक्टीरियल गुण आतों में मजूद बैक्टीरिया को नश्ट करते हैं। रामभुतान फल दस से भी आपको निजात दिला सकता है।